हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज है दोस्तों 12 फरवरी 2022 और 12 फरवरी 2022 के जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं उन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो 12 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 12 फरवरी को दोस्तों राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और यह दिन है वो भारत में जो उत्पादकता संस्कृति है उसको बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद के द्वारा हर वर्ष मनाया जाता है। जो राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद है उसके अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट टाइम? तो वो है दोस्तों गुरु प्रसाद महापात्र है, वो इसके महापात्र, ये इसके अध्यक्ष हैं। और राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद के महानिदेशक कौन है? तो वो है दोस्तों अरुण कुमार झा। अरुण कुमार झा है, ये इसके महानिदेशक हैं। अब फरवरी है तो इसमें इंपॉर्टेंट दिवस मनाए गए थे, जैसे 1 फरवरी को मनाया गया था भारतीय तटरक्षक बल स्थापना दिवस के रूप में, और 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में, 4 फरवरी को दोस्तों विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया गया था, और 10 फरवरी को राष्ट्रीय कृमि निवारण दिवस के रूप में मनाया गया था, और इसके साथ ही 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस के रूप में भी मनाया गया था। और आज 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में ये मनाया जाता है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों Question नंबर 1 से। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वो जरूर प्रेस करना, ताकि Daily के जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आपके लिए उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Question नंबर 1 से। Question नंबर 1 है कि किस राज्य सरकार ने प्री प्राइमरी छात्रों के लिए जो परे शिक्षालय नाम से एक ओपन रूम क्लासरूम है वह लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर दोस्तों ये जो पश्चिम बंगाल की सरकार है इसके द्वारा किया गया है, पश्चिम बंगाल की सरकार के द्वारा। जो पश्चिम बंगाल की सरकार है इन्होंने प्री प्राइमरी और प्राइमरी छात्रों के लिए जो परे शिक्षालय है उस नाम से एक ओपन रूम क्लासरूम लॉन्च करने के हाल में घोषणा भी की है। और इस योजना में होगा क्या? तो इस योजना के तहत कक्षा 1 से लेकर 5 तक के छात्र हैं उनको प्रारंभिक शिक्षा वो प्रदान की जाएगी, और ये कक्षा है वह जमीन पर संचालित की जाएगी, जिसमें इस स्थिति में होगा यह कि जो प्राथमिक विद्यालय में बच्चों को लाने के लिए एक ओपन रूम क्लासरूम है वह सबसे अच्छा तरीका है, और ये सस्ता भी होता है, जिसमें क्या राज्य सरकार अपनी योजना को लागू करने के लिए पहले से ही जो विश्व बैंक है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ है, आईएमएफ उनसे ये कर्ज भी इसके रूप में ले चुकी है। अब पश्चिम बंगाल है तो पश्चिम बंगाल के बारे में और पढ़ लेते हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है दोस्तों कोलकाता। और पश्चिम बंगाल की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी 1 नवंबर 1956 को पश्चिम बंगाल की स्थापना की गई थी। और प्रेजेंट टाइम पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? तो वह है ममता बनर्जी, जो एआईटीएस पार्टी से हैं। और राज्यपाल हैं जन-, जगदीप धनखड़।
और इसके उच्च न्यायालय देखें तो ये कलकत्ता उच्च न्यायालय इसका लगता है पश्चिम बंगाल का। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू कि भारतीय रिजर्व बैंक जो आरबीआई है, इन्होंने ई रूपी वाउचर के जो सीमा है वो दस हजार रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी है? तो आंसर दोस्तों ये एक लाख रुपए कर दी है। जो आरबीआई है उसने ई जो रूपी वाउचर है उसकी सीमा को दस हजार से बढ़ाकर अब एक लाख रुपए कर दिया है, जिसमें आरबीआई इसने ई रूपी जो डिजिटल प्रीपेड वाउचर है इसमें सीमा को अब दस हजार से एक लाख तो करने का जो प्रस्ताव वो पेश तो किया है। जो आरबीआई के प्रेजेंट टाइम गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, इन्होंने जो मौद्रिक नीति समिति की बैठक ली थी उस निर्णय में भी घोषणा की थी कि जो ई रूपी वाउचर है उसकी लिमिट बढ़ाए जाने के साथ ही इनका एक बार से अधिक जो यूज है वो भी किया जा सकेगा। और जिसका मतलब ये है कि जो national payment corporation of India है उनके द्वारा जो विकसित हुई है ई रूपी वाउचर उनको अगस्त 2021 में लॉन्च कर दिया गया था। अब आरबीआई है तो आरबीआई के बारे में और पढ़ लेते हैं। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो आरबीआई का हेडक्वार्टर है दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में, और इसके प्रेजेंट टाइम गवर्नर है शक्तिकांत दास। और आरबीआई की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी एक अप्रैल 1935 को, आज से लगभग छियासी वर्ष पहले आरबीआई की स्थापना हुई थी। और आरबीआई है तो आरबीआई की जो जमा दर है वो कितनी है? तो वो है चार प्रतिशत, और ये बाजार के ऊपर निर्धारित करती है। और इसकी ऋण दर कितनी है? आधार ऋण दर वो है छह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि सोनाटा सॉफ्टवेयर ने क्लाउड फॉर जो रिटेल है उसको लॉन्च करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की घोषणा की है? तो इसका आंसर है दोस्तों जो माइक्रोसॉफ्ट है इसके साथ साझेदारी की घोषणा की गई है माइक्रोसॉफ्ट के साथ में। जो सोनाटा सॉफ्टवेयर है उन्होंने एक वैश्विक आईटी सेवा और प्रौद्योगिकी समाधान कंपनी ने अभी हाल में माइक्रोसॉफ्ट है उसके साथ रिटेल के लिए क्लाउड फॉर रिटेल है उसके साथ उसके लिए माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड के शुभारंभ के लिए अपनी साझेदारी है उसकी घोषणा वो की गई है। अब माइक्रोसॉफ्ट है तो माइक्रोसॉफ्ट के बारे में और पढ़ लेते हैं दोस्तों। तो माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन थे? तो वो हैं बिल गेट्स हैं और पॉल एलन। और माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना वो कहाँ पे की गई थी और कब की गई थी? तो ये वॉशिंगटन राज्य है वहां पे की गई थी और ये 26 नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना की गई थी। और इसके प्रमुख व्यक्ति कौन है? तो वह है सत्य नडेला। सत्य नडेला वो इसके प्रमुख व्यक्ति हैं। और इसमें जो काफी प्रोडक्ट किए जाते हैं जिसमें Microsoft Windows, Microsoft Office, Skype, अभी काफी इन्होंने अपने बढ़ा दिया, जिसमें एक्सबॉक्स बिग है, हार्डवेयर है, एक्सबॉक्स है और माइक्रोसॉफ्ट जो विजुअल स्टूडियो है वो भी इसमें इसके प्रोडक्ट के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर कि किसने फोन पे, एडब्ल्यूएस और हवाई के साथ मिलकर जो तीन सप्ताह तक चलने वाले जो वर्चुअल समिट फिनटेक ओपन है उसका आयोजन किया है? तो आंसर है दोस्तों ये नीति आयोग के ने।
जो नीति आयोग है फिनटेक उद्योग के जो महत्व को प्रदर्शित करने के प्रयास में जो नीति आयोग है इन्होंने फोन पे, AWS और हवाई के सहयोग से अब 7 से 28 फरवरी के जो 3 सप्ताह तक चलने वाला एक वर्चुअल शिखर सम्मेलन है फिनटेक ओपन, इसका आयोजन है वो किया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर 5 कि रेसलर द ग्रेट खली है वो किस राजनीतिक पार्टी है उसमें शामिल हो गए हैं? तो आंसर दोस्तों ये भारतीय जनता पार्टी, जो पूर्व प्रसिद्ध रेसलर हैं द ग्रेट खली, इन्होंने राजनीतिक पार्टी है वो अपनी शुरू की है और इसने इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को शामिल हुए हैं। और जो केंद्रीय मंत्री हैं प्रेजेंट टाइम में जितेंद्र सिंह, उन्होंने इस पार्टी की सदस्यता इनको दिलाई थी। और खली हैं तो ये 7 फीट 1 इंच लंबे हैं और इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई है उनके साथ कई फिल्मों भी, में भी ये काम कर चुके हैं ग्रेट खली। और डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जाने से पहले खली है वो पंजाब पुलिस में ए एस आई के पद पर भी थे और उन्हें अमेरिका में 2021 के जो प्रतिष्ठित W W E hall of fame class है उस उनमें भी शामिल किया जा चुका है। नेक्स्ट Question है Question नंबर 6 कि केंद्र सरकार ने विदेशों से किस चीज के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो आंसर दोस्तों ये विदेशी ड्रोन पर प्रतिबंध लगा लगाया है। जो केंद्र सरकार है इन्होंने जो विदेशी ड्रोन है इनको आयात करने पर अभी प्रतिबंध लगाया है और ये प्रतिबंध है वह 9 फरवरी 2022 से लागू होगा। इसके बाद क्या है, अब विदेशों से कोई भी ड्रोन है वो खरीदे नहीं जाएंगे। नेक्स्ट Question है Question नंबर 7, IPL team Punjab Kings है उसके किस बैटिंग कोच ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो आंसर दोस्तों ये वसीम जाफर ने। जो वसीम जाफर है ये आईपीएल टीम पंजाब किंग्स के बैटिंग कोच रह चुके हैं वसीम जाफर, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। और जाफर ने साल 2019 में जो पंजाब किंग्स के साथ करार किया था और मुख्य कोच हैं अनिल कुंबले, उनके नेतृत्व में वे टीम के बल्लेबाजों की जो मदद है वो भी कर रहे थे। और जाफर है वो 2019 में 150 जो रणजी मैच है उसके खेलने रणजी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। इसके बाद वे पंजाब टीम से जुड़े थे, लेकिन इन्होंने अभी बैटिंग कोच के पद से अपने इस्तीफा दे दिया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर 8 कि टॉम टॉम की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक जो ट्रैफिक इंडेक्स 2021 है उसमें दुनिया के सबसे भीड़ भाड़ वाले शहरों में किसे स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंसर दोस्तों इस्तांबुल, तुर्की। इस्तांबुल को प्रथम स्थान है वो प्राप्त हुआ है। जो टॉम टॉम है उस ट्रैफिक इंडेक्स 2021 के अनुसार देखें तो तुर्की का शहर है इस्तांबुल, मॉस्को को पछाड़कर सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला शहर वह बन चुका है। और इस सूची में रूस की राजधानी है वो मॉस्को है। मॉस्को अब जो रूस की राजधानी वो दूसरे स्थान पे है। और मुंबई के अतिरिक्त अब बेंगलुरु दसवें स्थान पर है, नई दिल्ली ग्यारहवें स्थान पे और पुणे है वो इक्कीसवें स्थान पर है। जिसमें टॉम टॉम की इंडेक्स रिपोर्ट आई थी उसके मुताबिक 2021 में मुंबई भारत का सबसे अधिक और दुनिया का पांचवा सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर है रहा है। और मुंबई में भीड़ भाड़ का स्तर है वो तिरपन फीसदी रहा है। और ये सूचकांक है वो छह महाद्वीपों के जो अट्ठावन देश है और उन अट्ठावन देशों के एक सौ चार, सॉरी, चार सौ चार शहरों में की यातायात भीड़ को कवर करता है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन कि किस केंद्रीय मंत्री को अठारहवें जो माधव राय लिमये पुरस्कार है उनसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर है दोस्तों ये नितिन गडकरी को। जो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी, इनको पहली बार वर्ष 2020 में और 21 में के लिए कार्यक्रम खासदार की श्रेणी में अठारहवें सर्वज्ञ जो माधव राय लिमये पुरस्कार है उनसे नवाजा जाएगा। और ये पुरस्कार है वो नासिक पब्लिक लाइब्रेरी जो सार्वजनिक वाचनालय द्वारा प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट Question है Question नंबर टेन कि शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट वह किस संस्थान के द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो आंसर है दोस्तों ये जो प्रथम फाउंडेशन है, प्रथम फाउंडेशन के द्वारा ये प्रकाशित की जाती है, जिसमें प्रथम फाउंडेशन और छात्रों के सीखने और परिणामों का विश्लेषण या एनालिसिस करने के लिए जो प्रतिवर्ष स्कूल है उनमें एक व्यापक सर्वेक्षण करता है और जिसमें शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट है वो जारी की गई हाल में। और इस रिपोर्ट के जो प्रेजेंट टाइम की रिपोर्ट के अनुसार देखें तो पश्चिम बंगाल में बिना क्लासरूम के जो कोविड नाइन्टीन की महामारी आई थी उसके दौरान स्कूली बच्चों की जो बच्चों की जो बुनियादी पढ़ने और संख्यात्मक क्षमता वो काफी कम हो गई है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि विश्व यूनानी दिवस है वह किस दिन मनाया जाता है, और इसका आंसर आपको दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिखना है। पीछे के वीडियो में भी आपको एक Question दिया था कि विश्व बैंक के पूर्व सलाहकार हैं प्रदीप शाह, उनको किसका अध्यक्ष है वह नियुक्त किया गया है? तो उसका आंसर था दोस्तों सी, जो फाइजर इंडिया है उनका फाइजर इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया प्रदीप शाह को। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया करो। Thank you all of you.